हेलो फ्रेंद्स, स्वागत आप सब का मेरे योटीब चैनल विकास 3-1 टैक में तो फ्रेंड्स अगर आप एक इंस्टाग्राम यूजर करते हैं या फिर आप एक योटीवर हैं तो आपने एक news जरूर सुनी होगी या YouTube पर भी देखा होगा आपने के Instagram threads आ गया है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि ये Instagram threads क्या है, इस पर आप अपना account कैसे create करेंगे और उसके बाद आप इससे पैसे कैसे कमा सकते हैं, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में डेटेल में बताने वाला हूँ, तो वीडियो बहुत ही ज़ादा informative है, इसलिए वीडियो को पूरा शुरू से लेके last तक जरूर देखेगा, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नहीं है, पहली बार मेरे चैनल के उपर आए हैं, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और notification बेल को on करके उसे all पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरे आने वाली हर एक नहीं वीडियो के अपडेट सबसे पहले मिले, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, तो फ्रेंट सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जो ये Instagram Threads है, ये Instagram का ही एक नया फीचर है, मतलब जो Instagram के ओनर है, उन्होंने ही ये Instagram Threads application को launch किया है, और ये जो application है वो उन्होंने Twitter को टकर देने के लिए launch की है, जैसे आपके Twitter पे आप tweet करते थे, वैसी आप Threads application पे आप Threads करेंगे, सेम वैसी ही application है, सब कुछ इसमें बिल्कुल Twitter की तरह ही है, same to same है, इसमें बिल्कुल भी difference नहीं है, जैसे उसमें आप tweet करते थे, कुछ भी लिखके tweet करते थे, ऐसी ही Threads के अंदर भी आप कुछ भी लिखके, इसमें Threads करेंगे, बस वहाँ पे आप जब tweet करते थे, तो tweet बोलते थे, यहाँ पे आप Threads करते हैं, तो Threads बोलेंगे, बस इतना ही अंतर एसमें, और बाकी बिल्कुल copy है, यह बिल्कुल उसको टकर देने के लिए उन्होंने लॉंच किया है, अब मैं आपको बताता हूं कि इस पे आपको account कैसे create करना है, मैं आपको अपनी mobile phone की screen पे ले जाके, सारा process अब समझा देता हूं, तो friends हमाच चुके हैं, अपने mobile phone की screen के उपर, जैसर कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, तो यहाँ पे आपको direct अपनी Instagram application को open नहीं करना, आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको play store की जो application है, उसको open करना है, और उसको open करने के बाद, यहाँ पे आपको Instagram लिख के search करना है, और अपनी Instagram application आपकी यहाँ पे आजाएगी, और अगर यहाँ पे update लिखा रहा है, तो आपको अपनी Instagram application को सबसे पहले update करना है, थबी आपको threads का option वहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है, otherwise आपको हो सकता है, threads का option ही दिखाई ना दे, ठीक है, तो सबसे पहले आपको Instagram के application को update कर लिना है, update कर ली हमने application, अब हम अपनी Instagram के application open करते हैं, यहाँ पे मेरा account open हो गया है, आप देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे आपको top right corner में, three lines जो दिखाई दे रही हैं, आपको इन three lines के उपर click करना है, और यहाँ से आप देख सकते हैं, मुझे threads का option यहाँ पे मिल गया, new लिखा आ रहा है, threads वाले option पे हमें click करना है, तो आप देख सकते हैं, यह automatic switch होता है, automatic connect होता है, Instagram का ही feature है, तो automatic यह आपका, जो threads का account है, उसको create करेगा, यहाँ पे हम get threads पे click करेंगे, ठीक है, get threads पे हमने नीचे जैसे ही click किया, तो यह हमें play store के अंदर ले गया, अगर आप apple phone यूज़ करते हैं, तो आपको यह apple में, जो आपका play store है, app store, वहाँ पे ले जाएगा, android यूज़ करते हैं, तो यह मुझे play store पे ले आया, और मुझे जो application यहाँ पे आई, इसको मुझे install कर लेना है, अपने phone के अंदर, तो मैंने इस पे click कर दिया है, ठीक है, अब यह कुछी देर में install हो जाएगी, तब तक हम wait कर लेते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप यह application जो है, वो download हो गई, अब हम यहाँ पे open पे click करेंगे, तो यह इस तरीके से आप देख सकते हैं, Instagram के icon की तरह threads का icon, उसी color में आ रहा है, ठीक है, अब यह open होने लग रही है application, तो यह आप देख सकते हैं, इस तरीके से threads आ गए, ठीक है, यह इसका interface है, अब धीरे धीरे यह open होगी, ठीक है, यहाँ पे पूछ रहा है, जो मेरा login है, मेरा Instagram वाला account, उसी account से, yes हमें इसी से करना है, तो हम login कर देंगे, get ready for threads, तो यह आप देख सकते हैं, यहाँ से आपकी profile में, जो लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है, import from Instagram, जो भी आपकी bio है, जो भी आपका Instagram पे लिखा हुआ था, वो सब यहाँ पे automatic आ जाएगा, मैं import पे click कर देता हूँ, ठीक है, Follow the same accounts, आप accounts को यहाँ पे follow कर सकते हैं, जितने accounts को चाहें, वहाँ पे follow कर सकते हैं आप, ठीक है, यह आपर भी, ठीक है, जैसे मैं इसे follow कर लेता हूँ, कर लिया, उसके बाद आगे करेंगे, join threads, ठीक है, join threads पे click करेंगे, उसके बाद आप देख सकते हैं आपका यह home page आ गया यहाँ पर जो भी यहाँ पर threads कर रहा होगा वो यहाँ पर show होता चला जाएगा ठीक है यहाँ पर मैंने अपना जो मेरी profile है यह मेरी profile आ गई आप देख सकते हैं यहाँ पर replies आ जाएंगे ठीक है यहाँ पर नोटिफिकेशन आ गया यहाँ पर जितने भी replies आएंगे वो सब यहाँ पर आ जाएंगे ठीक है request आ रखी है मेरे पास कितनी सारी आप देख सकते हैं उसके बाद यहाँ पर replies आ जाएंगे mentions हैं ठीक है यहाँ पर verified का अगर verified हो जाएंगे तो वह आ जाएगा यहाँ पर यहाँ पेज है जो भी यहाँ पर threads करेगा वह इस तरीके से जैसे Twitter पर दिखता था सेम वैसे ही है आप देख सकते हैं इसका work करना है account create करना है तो friends मैंने आपको सारी चीज़े इसमें clear कर दी है इंस्टाग्राम threads के बारे में complete जानकारी दे दी है आप मुझे comment section में comment करके जरूर बताएगा कि आपको यह application कैसी लगी और इससे related अगर कोई question है कोई query है तो वह भी आप मुझे नीचे comment section में comment करके पूछ सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो पसंद आई हो तो इससे like और share जरूर करें thank you